आज का सूर संस्कार दुख का कारण अज्ञान हम जितना भी दुख भुगतते हैं अनुबो करते हैं उन सब का कारण अज्ञान अज्ञान से हमारी मुक्ती बादित हो जाती है और अज्ञान से हमको रियलिटी का पता नहीं चलता है तो उस दुख के कारण को हमें अड़ाना चाहिए अज्ञान को हम ग्यान और विध्यान के दोरा इसको पराजित कर सकते हैं और दुनिया में सबसे बड़े दो अज्ञान हैं पहला अज्ञान तो मैं कौन हूँ और दूसरा अज्ञान है इस जगत का संचालक कौन है ये दोनों गुत्ती जब हल हो जाती है यानि हमारे मन के अंदर पूर्ण शुद्धा समझ और इस्ताई रूप से बैठ जाता है कि मैं मन वचन का ऐसे मुक्त ऐसा शुद्धात्मा हूं ये हमारा अस्तित्व पता चल जाता है ये पर्मानेंट अस्तित्व है चिरस्ता इस्तित्व है सनातन सत्य है ये और जगत का संचालक जो है कोई ईश्वर नहीं है जगत का संचालक छह इटर्जनल तक तो करते हैं जीव अजीव और जो हमारा गतिशायक इस्तिशायक टाइ और इस्पेस ये जहां छह है वही जीवन है ये छह सनातन सत्य भूद वविश्य वर्तमान में पूरे ब्रह्मांड के अंदर हर जगे मौजूद होती है एक सुई की अड़ी भी नहीं होती है जहां पर ये छह था तो मौजूद नहीं हो तो इसलिए इन छह तत्रों के माध्यम से सरस्थी चलती जब ये दोनों ब्रांती मिट जाती है तो ब्रांती मिटने से हमारा करतापद सबसे पहले समात हो जाता है करतापद क्या होता है कि मैं मेरे सोहन राज रूपी मन वचन काया हूँ यानि मन वचन काया मैं हूँ और मेरे मन वचन काया का संचालक भी मैं हुए!